अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से हाज़िर हूँ एक न्यू वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि सऊदी लोगों के जो घर हैं वो किस तरह के ब्लॉक से बनते हैं और उसमें इलेक्ट्रिकल का काम किस तरह किया जाता है। आज ये जो घर है हम इसमें छत की जो है पाइपिंग करेंगे और पीवीसी का जो पाइप है उसकी 90 बनती है, वो किस तरह बनती है, हाफ सेट अगर बनानी है तो वो किस तरह बनानी है और किस तरह करेंगे, ये आपको मैं आज इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो फ्रेंड्स, हमारे वीडियो से आखिर तक जुड़े रहें और जो भी फ्रेंड्स हैं जो Saudi Arabia में काम करना चाहते हैं तो उनको पता होना चाहिए कि यहाँ पे किस तरह का काम होता है, किस तरीके से काम करते हैं। तो उनके लिए बेहतर होगा कि ये पूरी वीडियो देखें आखिर तक, आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ सीखने के लिए मिलेगा। तो चलिए आगे मैं वीडियो को शुरू करता हूँ। तो फ्रेंड्स, ये नीचे का है और ये सेटरिन हुआ हुआ है, जिसको देखिए किस तरह से यहाँ पे सेटरिन होता है, ये इस तरह से होता है। और अभी हम ऊपर जाएंगे क्योंकि अभी यहाँ पे छत डल रही है तो छत में हमको पाइपिंग करनी है, तो वो आपको दिखाना है। अभी हम छत पर जा कर के आपको दिखाते हैं। देखिए ये हम छत पर आ चुके हैं। यहाँ पर देखिए पूरी छत रेडी है, सरिया डाला हुआ है और सारा कुछ रेडी है। ये जो है ये हमारे कारपेंटर हैं, सेटरिंग का, का, का काम करते हैं। ये देखिए सीढ़ी बना रहे हैं, सीढ़ी का जो है सेटरिंग लगा रहे हैं। तो ये जो हमारा काला वाला pvc pipe है, ये हमने पाइपिंग की है। इस छत में हमको पाइपिंग करनी है तो हमने इसी में ये पाइपिंग की है। और ये काफ़ी बड़ा एरिया है। बहुत इजी है यहाँ पे भी काम करना, इतना ज़्यादा हैवी काम नहीं होता, बहुत इजी है। हम तो कंपनी में काम करते हैं, ये हमारा अलग से हम किसी एक बंदे का काम था तो वो हमको बोला, तो इसलिए हमको आना पड़ा यहाँ पे काम करने के लिए। ये देखिए हमने जो जंक्शन बॉक्स है ये इस तरह लगाया है। ये भी हम आपको दिखाएंगे किस तरह हमने यहाँ पे फिट किया है, किस तरह से हमने पाइपिंग की है और ये इस तरह से पाइपिंग हमने क्यों की है ये भी हम बताएंगे अभी आप, आपको आगे चलकर। ये बस पूरा रूम का सेंटर निकाल करके बस हमको पाइपिंग कर लेनी होती है। ये इस तरह से पॉइंट देने होते हैं छत में।
तो इस तरह से हमने पॉइंट दिए और यहाँ पर टेप लगा करके बंद कर दिया दो साइड, क्योंकि उसका काम नहीं था, वरना सीमेंट इसके अंदर घुस जाता। ये है हमारा जंक्शन बॉक्स, ये जंक्शन बॉक्स है। इसमें आपको होल कर लेना है 25 एम एम का होल सा लगाकर, क्योंकि नीचे से पाइपिंग आएगी। हाँ देखिए, ये देखना ये किस तरह से हमने होल किया है। ये 25 एम एम का होल सा लगाया है, उसमें होल करना है। ये ड्रिल मशीन से, ये बैटरी ड्रिल है, तो इससे हमने होल कर लिया है। ये किस तरह से देखो होल हो रहा है, बहुत इजी है। होल को जो है वो अच्छे से करना है ताकि पाइप अच्छे से अंदर चला जाए, क्योंकि अगर पाइप बाहर रह गया तो सीमेंट से पूरा पाइप भर जाएगा, फिर आपका ये लाइन ख़राब हो जाएगी। इसलिए ध्यान से होल जो है वो अच्छे से कर लेना है, छोटी-छोटी बातों का ध्यान देना है, वरना उसमें सीमेंट चला जाता है तो फिर काम नहीं हो पाता। ये हमारे जो है यूपी के हैं जसीम भाई, तो ये होल कर रहे हैं। ये होल सा आता है 25 एम एम का, उसी से बहुत ईजीली काम हो जाता है। ये देखिए हमने किस तरह होल कर लिया। अगर आपको एक पाइप चाहिए तो एक होल करना, दो पाइप चाहिए तो दो होल करना है। और ये नीचे का हमने टेप लगा दिया क्योंकि हमारे नीचे से लाइन नहीं आएगी, ये लाइन हमारी ऊपर से आएगी, इसलिए हमने ये होल से, से होल किया है और ऊपर से हम लाइन डाले हैं। जहाँ पर नीचे से लाइन आएगी वहाँ पर हम नीचे से दे देंगे, वहाँ पर होल करने की ज़रूरत नहीं है। तो किस तरह से हमको ये फिट करना है ये अभी हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर नीचे जो है पिलाई, पिलाई लगी भी होती है सेटरिंग की, तो उस पर रख लेना है आराम से, और इसमें एक बीच में होल करके उसमें कील मार देनी है ताकि ये इधर उधर ना जाए। ये सेफ्टी के लिए है, क्योंकि अगर ये हमारा उठ जाएगा ऊपर तो सीमेंट भर जाएगा, फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा लगाने का। इसलिए आपको कील लगा देनी है। कील लगने से क्या होगा, ये इधर उधर नहीं जाएगा और एक जगह फिर फिक्स हो जाएगा बहुत अच्छे से। तो देखिए किस तरह यहाँ पे कील लगानी है। कोई जल्दीबाजी नहीं करनी, आराम आराम से काम करना है बस। कोई भी छेनी लगा करके, छेनी हथौड़े से कील लगा देनी है आराम से। इसमें थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि ये अंदर काफ़ी ज़्यादा अंदर है, इसलिए कील सही से नहीं लग पाती, तो हम छेनी का इस्तेमाल करके हमने कील लगाई है। ये हमारे मोहसिन भाई हैं जो कि उत्तराखंड से हैं। ये हमारे आतिफ भाई हैं जो कि बिहार से हैं, काफ़ी खुश हैं।
तो ये तो इस तरह यहाँ पे काम होता है, बहुत आसान है। ये जसीम भाई हैं जो यूपी से हैं। और ये जो है ये ग्लू है जिससे हमें पाइप को चिपकाना है, आपस में आपस में ज्वाइन करना है। अभी हम आपको दिखाएंगे कपलिंग। ये कपलिंग है दो पाइप को आपस में ज्वाइन करने के लिए। इसको ग्लू लगा करके आपको अच्छे से ज्वाइन करना है। ये ग्लू काफ़ी हार्ड होता है, इलेक्ट्रिकल का ही आता है, आप कहीं भी बोलेंगे तो मिल जाएगा। तो ये जंक्शन बॉक्स है जो मैंने पहले दिखाया था। और ये जो हमने लगाया है, ये हमने लगाया है झूमर के लिए। झूमर के लिए हमने लगा दिया, इसलिए सरिया से मोड़ करके हमने जुगाड़ से लगाया है सिर्फ ये। और यहाँ पर फोम रख दिया है क्योंकि सीमेंट होने के बाद में नीचे से हम फोम को खाली कर लेंगे तो हमारा झूमर लगाने के लिए काफ़ी अच्छी जगह जो हमारा हुक है वो बन जाएगा ऑटोमेटिक। और यहाँ पर हमने दोनों तरफ तार से बांध दिया है मजबूत तरीके से ताकि ये इधर उधर ना जाए, और लाइन दे दी है। और ये नीचे से लाइन इसलिए दी है क्योंकि ये लाइन सीधी आ रही है। ये ब्लॉक के ऊपर से अगर क्रॉस आती जैसे इस तरह से ये क्रॉस मारी तो हमने ऊपर से होल से होल करके तब हमें ऊपर से डालनी होती है। अगर नीचे से आ रही है तो नीचे हमारा रास्ता है, टू वे ये जंक्शन बॉक्स है तो इसमें हम यूज़ कर सकते हैं। और अगर ऊपर से आ रही है तो एक साइड टेप लगा करके बंद कर देंगे ताकि सीमेंट ना घुसे, और ऊपर से होल से, से हम होल करके ऊपर से नाइन्टी बना करके डाल देंगे। बहुत आसान है ये, नहीं इस तरीके से। और ये हमारा दीवार पर के स्विच बोर्ड के लिए लाइन उतार दी हमने इस रूम की। इसमें दीवार के अंदर इतनी अंदर को पाइप उतारना है ताकि ये दीवार के अंदर आ जाए। यहाँ पे सऊदी में इस तरह का काम होता है। ये जो पाइप है ना ये लगाते हैं हर कोई, जितने भी ठेकेदार लोग होते हैं वो ये वाला पाइप यूज़ करते हैं। पर इस पाइप का यूज़ करने से नुकसान ये है कि इस, इसमें सिर्फ एक ही बार वायर जा सकता है, आपको मेंटेनेंस में काफ़ी दिक्कत होती है। इसलिए ये हमारे जानते हुए जो मुदीर था, जो हमारा शेख था, तो वो जानता हुआ बंदा था, तो उसने हमसे काम करा तो हमने उसको यही राय दी थी कि अच्छा वाला पाइप लगाने के लिए। ये थोड़ा महंगा पड़ता है यहाँ पर, तो इसलिए, क्योंकि ये पाइप लगाने से क्या होता है कि कभी भी आप इसमें वायर चेंज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं जाएगी, स्टील वायर आराम से चली जाएगी, पर उस पाइप में नहीं जाती। और फ्लेक्सिबल का काफ़ी यूज़ करते हैं यहाँ पे लोग। फ्लेक्सिबल भी अच्छा नहीं है क्योंकि उसमें सिर्फ एक ही बार वायर डलती है, दोबारा डालने में बहुत प्रॉब्लम होती है, नहीं डल पाती, इसलिए इसलिए हमने ये वाला पाइप डाला है। ये वाला पाइप यहाँ पे बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं जो कि ठेकेदार होते हैं, उनका काम ही होता है जल्दी काम ख़त्म करना है और निकल जाना। इसमें थोड़ा टाइम लगता है इसका, इस तरह से इस पाइप से काम करने में, क्योंकि इसमें ये बैंड जो है नाइन्टी जिसको बोलते हैं वो बनाने पड़ते हैं, उसमें वक्त चला जाता है। देखिए हमने किस तरह से ज्वाइन किया है। और अब ये बैंड जो है वो भी हम बनाना आपको बताएंगे किस तरह से बैंड बनता है। ये जो नीचे से लाइन आ रही है वो उसमें होल करने की ज़रूरत नहीं है जंक्शन बॉक्स में, वो सीधा टू वे वाला जो जंक्शन बॉक्स है, टू वे आता है, थ्री वे आता है, फोर वे आता है, तो वो उसमें हम पाइप डाल देंगे।
अब हम आपको बताएंगे 90 किस तरह से बनाते हैं। ये जो बैंड हमने है वो किस तरह से बनाएंगे। ये जो स्प्रिंग आता है बैंड करने के लिए, तो इसमें हम एक वायर का टुकड़ा बांध लेंगे। जिसने भी हमको जितनी भी बड़ी हमको बनानी है उसमें सिर्फ हम नाप के इस तरह से एक निशानी लगा देंगे। निशानी लगाने के बाद इसके जो बेंडर है ये इसके बिल्कुल सेंटर में पकड़ के रखना होता है, बिल्कुल सेंटर में ये यहाँ से पकड़ के रखना होता है। फिर इसके अंदर हम डालेंगे ये, हाँ डाल, जहाँ हमने निशान लगाया वहाँ तक डालना है। फिर इस तरह से पकड़ करके एक हाथ इधर शुरू में रखेंगे, इस जगह का हम ध्यान रखेंगे जो सेंटर था, और उसको आराम से इजीली हम मोड़ देंगे। आराम से मोड़ना है, टूटना नहीं चाहिए और बिल्कुल गोल बननी चाहिए। जितनी दूर से घूम के आएगा उतनी अच्छे यहाँ पे इसके अंदर स्टील वायर जाएगी और इतने अच्छे वायर खींचेंगे। तो इस तरह से बस कितना इजी है, बस ये बन गई 90। और इसको सीधा कर लेना है सही से, बस इतना आसान है। ये जो बेंडर है उसका हमें सेंटर में पकड़ना होता है, सेंटर से ही अगर हम पकड़ेंगे तभी ये बेंड हो पाएगा, अगर सेंटर से नहीं पकड़ा तो फिर टूट जाएगा ये। तो इसी तरह 90 बनानी है। एक और अगर हम छोट बना के दिखाता हूँ तो ये छोटी जो है ये हमारे इरफान भाई हैं पाकिस्तान से, वो को बना करके दिखा रहे हैं। ये देखिए ये छोटी, सिर्फ छोटा बेंड करना है। इसमें आराम से हम इस सेंटर में पकड़ के रखेंगे, वहाँ से हम उसी सेंटर पे से हम जोर लगाना शुरू करेंगे। ये देखो पैर लगा करके, ये पैर लगा कर, छोटी है तो इसलिए पैर लगा करके बनाना पड़ा। ये आराम आराम से, एक जगह पर नहीं करना, एक जगह पर रखोगे फिर टूट जाएगा, इसलिए घुमाते रहना है, धीरे धीरे आगे करना है, धीरे इस तरह से, इस तरह से करके पैर के बीच में डाल करके ये आराम से आपको बेंड कर लेना है। ये देख कितना इजी हो गया ये, ये इस तरह से कितना आसान, बहुत। इसलिए ये जो सऊदी आते हैं उसमें भी इंटरव्यू में पूछते हैं, ये बनवा करके भी देखते हैं दिल्ली के अंदर और जहाँ जहाँ इंटरव्यू होता है वहाँ पर। तो ये आपको सीख लेना, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये पता चल जाएगा, आराम से हो जाएगा काम। तो अब ये हम आपको बताएंगे हाफ सेट, जो ये तो 90 थी, अब हाफ सेट किस तरह से बनती है वो भी आप देख लेना। इरफान भाई जो हैं वो आपको बना करके दिखाएंगे। वही फिर सेंटर में पकड़ना है इसका सेंटर, क्योंकि सेंटर में नहीं पकड़ेंगे फिर पाइप टूट जाएगा। बैंड जो है वो बहुत अच्छे से होना चाहिए, बिल्कुल सीधा। ये देखो इस तरह पैर लगा करके थोड़ा बेंड करेंगे, ये देखिए इतना बेंड कर लिया। फिर थोड़ा बेंड जो है आगे खींच करके फिर इधर से मोड़ देना है। ये देखो बिल्कुल एक सार जो है हाफ सेट जो है वो एक सार बनानी है, बिल्कुल बढ़िया, जो देखने में भी अच्छी लगे, काम अच्छा होना चाहिए, चाहे थोड़ी देर से हो, लेट हो, मुश्किल नहीं है, पर काम अच्छा होना चाहिए।
ये देखिए कितना अच्छा बना। इस तरह से आपको बना लेना है, बहुत आसान है। एक दो बार आप ट्राई करेंगे तो ख़ुद पता चल जाएगा। ये अभी हमने वीडियो में दिखाई दिया आपको, तो ठीक है, यही आपको दिखाना था। और ये हाँ, ब्लॉक किस तरह का होता है, जिसका घर बनता है, ये देखो कितना खाली होता है। अपने यहाँ पे खाली नहीं होता, ईंटा जो होता है वो अपने यहाँ अलग होता है, यहाँ पे पूरा खाली होता है, बहुत कच्चा होता है। मतलब यहाँ पे पता नहीं क्यों इस तरह से होता है, क्योंकि यहाँ पे गर्मी होती है शायद इसकी वजह से। इसके अंदर फोम भरा जाता है, तो फोम रखा हुआ होता है गर्मी को कंट्रोल करने के लिए, तो इसके अंदर फोम होता है, बस यही ब्लॉक होता है। तो ठीक है,
तो इसी बस यही आज की वीडियो में यही सब दिखाना था। तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और उन लोगों तक पहुंचाएं जो सऊदी आना चाहते हैं, जो इलेक्ट्रिकल का काम करते हैं, ताकि उनको कुछ सीखने को मिले। चलिए चलते हैं, अल्लाह हाफिज़।